स्टूडेंट्स, हम सॉल्ट्स के डिफरेंट टाइप्स स्टडी कर रहे हैं और अब हम देखेंगे कि Mixed Salts क्या होते हैं। Mixed Salts में हम देख रहे हैं कि Mixed Salts, तो ऐसे सॉल्ट्स जिसमें सॉल्ट्स की हम पहले बात करें तो हम देखते हैं कि सॉल्ट्स में क्या होता है। हम यूजुअली सॉल्ट्स की क्या बात करते हैं कि इसमें क्या होता है, एक केटाइन होता है। केटाइन क्या होता है, पॉजिटिवली चार्ज होता है, और एक क्या चीज होती है, एक एनाइन होता है, ठीक है, यानी कि जो नेगेटिवली चार्ज्ड आयन होता है। इससे मिलके हमारे पास सॉल्ट बना होता है, एक आयोनिक कंपाउंड होता है। अब Mixed Salts की बात आए तो Mixed Salts में क्या होता है कि हम देखते हैं कि इसमें या तो दो केटाइंस मौजूद होंगे, यानी कि एक से ज्यादा केटाइंस मौजूद होते हैं, या फिर एक से ज्यादा एनाइंस मौजूद होते हैं, ठीक है। इस तरह से हम एग्जांपल ले लेते हैं ब्लीचिंग पाउडर की, ठीक है। ब्लीचिंग पाउडर घर में भी यूज होता है, ब्लीचिंग पाउडर हम लिखते हैं। ब्लीचिंग पाउडर जो होता है वो मिक्स्ड सॉल्ट की हमारे पास टाइप होती है, यानी कि मिक्स्ड सॉल्ट कहलाता है, ठीक है। किस तरह से कि अगर हम इसका फॉर्मूला देखें, हमारे पास इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है, ये हमारे पास आ गया इसका फॉर्मूला। इसमें हम देखते हैं कि हमारे पास, हमने कहा कि Mixed Salt में क्या होता है, Mixed Salt में या तो केटाइंस मोर देन वन होते हैं, यानी एक से ज्यादा होते हैं, या फिर ए नाइन जो होते हैं वो एक से ज्यादा होते हैं। होते तो मौजूद एटलीस्ट एक केटाइन और ए नाइन तो लाजमी मौजूद होते हैं, लेकिन या तो ए नाइन एक ज्यादा होगा या दो ज्यादा होंगे, या फिर केटाइन एक ज्यादा होगा दो ज्यादा होंगे, यानी कि मोर देन वन होंगे, ठीक है। तो हम ब्लीचिंग पाउडर में हमने कहा कि मिक्स्ड सॉल्ट है, हम देखते हैं कि इसके अंदर हमारे पास कौन कौन से जो है वो आयंस मौजूद हैं। केटाइंस की बात करें तो हमारे पास जो है वो कैल्शियम के आयंस मौजूद हैं, यानी कि कैल्शियम टू पॉजिटिव, ये डाइवेलेंट है, यानी कि इसके पास डाइवेलेंट केटाइन है, यानी कि डाई मतलब टू, वेलेंट मतलब वैलेंसी, टू की वैलेंसी, और केटाइन मतलब पॉजिटिव वैलेंसी, यानी कि ये जो है वो इलेक्ट्रॉन लूज करके बनाया इसने आयन, ठीक है। फिर हम देखते हैं इसके अंदर ए नाइन्स कौन से हैं। इसके अंदर ए नाइन हमें नजर आ रहा है, क्लोराइड आयन है, ठीक है। हम क्लोराइड को सही तरह लिख लेते हैं कि सी भी कैपिटल और एल स्मॉल, क्लोराइड आयन, ठीक है। ये हमारे पास आ गया क्लोराइड आयन जो कि ए नाइन आ गया, ठीक है। और इसके अलावा हम देख रहे हैं इसके अंदर ओ सी एल भी तो है। अभी ओ सी एल यानी कि हमारे पास जो ओ सी एल है ये भी हमारे पास जो है वो एक ए नाइन होता है। ये जो ओ सी एल नेगेटिव है, ठीक है, ये कहलाता है हाइपोक्लोराइट आयन। हम इसको यहाँ पे लिख भी देते हैं कि ये क्या कहलाता है, hypochlorite, R I T E, hypochlorite ion कहलाता है, ठीक है, ओ सी एल नेगेटिव। तो हम देख रहे हैं कि ब्लीचिंग पाउडर में हमारे पास एक ए नाइन तो मौजूद ही है, ठीक है, लेकिन ए नाइन भी एक मौजूद है, एक इसके अलावा भी एक ए नाइन मौजूद है, यानी कि दो ए नाइन हमारे पास आ गए मिक्स्ड सॉल्ट में, ठीक है। तो हमने कहा कि इसने मिक्स्ड सॉल्ट की डेफिनेशन को पूरा किया, यानी कि सॉल्ट में तो हमारे पास एक केटाइन और एनाइन तो मौजूद होता ही है, लेकिन Mixed Salts में क्या होता है, इनके साथ या तो एक और केटाइन मिक्स्ड हुआ, मिक्स हुआ होता है या एक और एनाइन मिक्स हुआ होता है, ठीक है। ये दो पॉसिबिलिटीज हमने देख ली। अब हम देखते हैं कि अगर कोई केटाइन भी इसके साथ मिक्स हुआ हो, या फिर हम देखते हैं कि Mixed Salts की मजीद अगर हम एग्जाम्पल्स देखें तो हमारे पास डिफरेंट एग्जाम्पल्स आ जाती हैं। मैं इसके फॉर्मूलाज लिखती हूँ और फिर हम इसके डिस्कस भी करते हैं कि ये हमारे पास आ गया एन ए सोडियम, के पोटेशियम, ठीक है, और सी ओ थ्री होता है कार्बोनेट। ये हमारे पास क्या आ गया, सोडियम पोटेशियम कार्बोनेट। अब इसको अगर हम एनालाइज करें तो इसमें हम देख रहे हैं कि हमारे पास जो केटाइन मौजूद है वो कौन सा है, सोडियम आयन, ठीक है। ये एक मोनोवेलेंट यानी कि इसकी वैलेंसी वन है, केटाइन है यानी कि पॉजिटिव वैलेंसी शो कर रहा है। ए नाइन की बात करें तो इसके अंदर क्या मौजूद है, कार्बोनेट मौजूद है, सी ओ थ्री माइनस टू, ये कार्बोनेट है, ठीक है। लेकिन हम देख रहे हैं पोटेशियम भी मौजूद है, यानी कि इसके अंदर पोटेशियम के आयंस भी मौजूद हैं, ठीक है। इसका मतलब ये होगा कि जब हम सोडियम पोटेशियम कार्बोनेट इस Mixed Salts को हम वाटर में डालेंगे तो जब आयनाइजेशन होगी तो सोडियम आयंस भी आएंगे, पोटेशियम आयंस भी आएंगे और हमारे पास कार्बोनेट आयंस भी आएंगे, ठीक है। यानी कि ये तीन का, हमारे पास जो है वो आयंस आ रहे हैं, यानी कि एक केटाइन और एक एनाइन तो आ रही है जिस तरह से Mixed Salts में होता है, लेकिन हमारे पास एक तीसरा जो है वो एक आयन भी आ रहा है जो या तो केटाइन होगा या एनाइन, और इस सूरत में हमारे पास केटाइन है, ठीक है। और ब्लीचिंग पाउडर, पाउडर के केस में क्या था, वो एक एनाइन था, ठीक है। मजीद एग्जांपल्स देख लेते हैं। मजीद एग्जांपल्स में देखें तो हमारे पास आ जाता है पोटेशियम कैल्शियम फॉस्फेट, ठीक है, पी ओ फोर, ठीक है। पी को हम सही करके लिख लेते हैं, पी ओ फोर, ठीक है, कैल्शियम पोटेशियम फॉस्फेट, इसमें भी कैल्शियम के आयंस आएंगे और पोटेशियम के आयंस आएंगे, पोटेशियम के और कैल्शियम के आयंस, ठीक है। ये दोनों क्या हैं, हमारे पास केटाइंस होते हैं, तो हमारे पास दो केटाइंस आ गए और जो है एक हमारे पास फॉस्फेट का ए नाइन आ गया, ठीक है। इसके अलावा मजीद एग्जांपल्स देख लें, इसकी मजीद एग्जांपल्स देखते हैं कि हमारे पास होगा सोडियम और पोटेशियम के, हमने कार्बोनेट की बात की थी, अब हम कह लेते हैं सोडियम और पोटेशियम का सल्फेट, ठीक है, आ गया सोडियम और पोटेशियम का सल्फेट हमारे पास आ गया, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह से इसमें भी सोडियम के आयंस भी मौजूद होंगे, केटाइंस, पोटेशियम के केटाइंस मौजूद होंगे और सल्फेट के एनाइंस मौजूद होंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास Mixed Salts की डेफिनेशन को पूरा करते हैं और ये Mixed Salts की एग्जांपल्स आती हैं हमारे पास कि हम देख रहे हैं कि इनमें सिर्फ एक केटाइन और एक एनाइन मौजूद नहीं है, ठीक है, बल्कि क्या है, इनमें इस एक सॉल्ट के अंदर हम देखते हैं कि दो इसके अंदर केटाइंस मौजूद हैं और एक एनाइन मौजूद है। जबकि ब्लीचिंग पाउडर की बात करें तो हम देख रहे हैं कि दो एनाइंस मौजूद हैं और एक केटाइन मौजूद है, ठीक है। तो ये हमारे पास होते हैं Mixed Salts.